नमस्कार दोस्तों, जैसे कि वीडियो के थंबनेल में आप लोगों ने देखा कि आज हम बात करने वाले हैं कि रबी मौसम 2021-22 में विभिन्न फसलों के बीज की अनुदानित दर पर उपलब्ध के संबंधित सूचना। तो इसके अंतर्गत जो है आपको गेहूं, चना, मसूर, मटर, राई या सरसों, तीसी, मक्का और जौ, इस सभी का बीज आपको उपलब्ध कराया जाएगा। वो भी जो है 50 परसेंट से लेके 100 परसेंट अनुदान तक आपको दिया जा सकता है। तो ये क्या है सूचना, यही जानकारी मैं आप लोगों को वीडियो में डिटेल्स बताने वाला हूँ। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। तो सभी किसान भाइयों एवं बहनों को सूचित किया जाता है कि कृषि विभाग के अंतर्गत बिहार राज्य बीज निगम के माध्यम से रबी मौसम 2021-22 की विभिन्न योजनाओं में रबी फसलों के बीज अनुदानित दर पर वितरित करने के लिए योजना जो है कार्यान्वित की जा रही है। इच्छुक किसान जो है अनुदानित दर पर विभिन्न रबी फसलों के बीज प्राप्त करने हेतु DBT portal D B T agriculture dot Bihar dot G O V dot in ये खोलना है आपको। वहाँ से आप दलहन एवं तेलहन के लिए एक अगस्त से एक अगस्त से 20 अगस्त तक तथा गेहूं एवं मक्का के लिए 21 अगस्त से 20 सितंबर 2021 तक आप इसका आवेदन कर सकते हैं। किसान सुविधा अनुसार किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल से या कंप्यूटर से या कॉमन सर्विस सेंटर जो सीएससी सेंटर होता है, या आप किसी भी वसुधा केंद्र किसी भी वसुधा केंद्र से जाके आप कर सकते हैं। साइबर कैफ के माध्यम से आप आवेदन इसका कर सकते हैं। तो दलहन एवं तेलहन के लिए 20 आठ 2021 एवं गेहूं एवं मक्का के लिए 20 नौ 2021 तक जो है आवेदन करने की अंतिम तिथि है। किसानों को घर तक बीज पहुंचाने के लिए होम डिलीवरी की व्यवस्था है। ऑनलाइन आवेदन में होम डिलीवरी का विकल्प चयनित करने वाले किसानों को घर तक जो है शुल्क निःशुल्क जो है आपको बीज पहुंचाया जाएगा। किसानों को होम डिलीवरी में बीज आपूर्ति होने पर गेहूं के लिए दो रुपये एवं अन्य फसलों के लिए पाँच रुपये प्रति किलो की दर से अलग से भुगतान आपको करना होगा। किसान का फसलवार बीज आवेदन पंचायत के संबंधित कृषि समन्वयक को स्वतः चली जाएगी। सुयोग्य आवेदक किसानों को चयनोपरांत उनके निबंधित मोबाइल नंबर पर कृषि विभाग द्वारा ओटीपी भेजा जाएगा। कृषि समन्वयक द्वारा बीज प्राप्ति संस्थान के संबंध में सूचना आपको दी जाएगी। निर्देशित बीज विक्रेता को अपना ओटीपी बताकर अनुदान की राशि घटाकर शेष राशि का भुगतान जो है बीज प्राप्त करने के समय आपको करना है। तो आपको बता दें कि गेहूं के लिए क्या है, तो गेहूं के लिए अनुमानित मूल्य जो है अड़तीस रुपये और आधार बीज के लिए चालीस रुपये।
इसमें आप मुख्यमंत्री तीव्र बीज विस्तार योजना जो है इसके तहत अगर आप बीज लेते हैं तो इसमें आपको 90 परसेंट सब्सिडी मिलती है और एकीकृत बीज ग्राम योजना के तहत लेते हैं तो इसमें आपको 50 परसेंट की सब्सिडी दी जाती है। तो हम कहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है मुख्यमंत्री तीव्र बीज विस्तार योजना के तहत ले, इसमें क्योंकि 90 परसेंट सब्सिडी है। अगर आप प्रत्यक्षण बीज के अंतर्गत उसके अंतर्गत आते हैं तो आपको 100 परसेंट की सब्सिडी दी जाएगी। प्रत्यक्षण छोड़कर शेष सभी घटकों का bij anudan काट कर किसान को जो है दिया जाएगा। Thank you. अगर आप इसका आवेदन करना चाहते हैं तो D V T agriculture dot Bihar dot G O V dot in पर जाके आप इसका आवेदन कर सकते हैं।